मेरे उपर से 30 मीटर उपर से गंगा नदी बह रही है और उसके नीचे से मैं चलता हुआ आपके लिए तश्वीरे रिकॉर्ड कर रहा हूँ अश्वीरे नीचे से या कोई बड़ा प्रज़क आस्थ कभी हुआ नहीं है आपको बताएं जहां खड़े हैं हमारे उपर से यह गंगा नदी गुजरती है उसके ठीक नीचे से नीचे मैं ख़डा हो और अब करने वाला माहौल होगा जब आप यहां से गुजरेंगे हमेशा हम लोग घंगा के ऊपर से ट्रावल करतें गंगा नदी नीचे होती है ऐसा पहली बार होगा जब आप इस टनल से माा गंगे यही से उपर हुगली नदी यानि गंगा नदी जो यहां से सागर में मिलने के लिए आगे जा रही है वो नदी यहां से गुजरती है और यही से उसका पॉइंट शुरू होता इसके डिमार्केशन किया गया है मैं खड़ा हुँए हावडा स्टेशन है क्योंकि आप साँनन्ड सुनाई भी दे रहा होगा आपको हावडा स्टेशन का एन्नॉंसमेंट हो रहा है हमारे इस तरफ में 16 प्लैट्फघ сл July तो यहां जिधर में हम खड़े इस तरफ में 15 मिलनРЕ्टफ़ॉट्वाभ है हावडा स् हिस्सा है और यहां के बाद टनल सुरू होगा जो महाकारण यानि कि राइटर्स बिल्डिंग में जा करके उस टनल पर अगला स्टेशन आएगा उसके बाद जो स्टेशन है यहां से आप अगर बैठेंगे तो सीधा सियालदा स्टेशन या फिर दम दम तक यात्रा यहां कर पाएंगे जब यह पूरी तरह से बन करके तयार हो जाएगा तो अभी हम आपको लिए चलेंगे इसकी एक एक तस्वीर आपको दिखाएंगे कि कैसे बन रहा और कैसे इसका निर्मान हुआ है और कब आप इसमें यात्रा कर पाएंगे यह इंट्रेंस पॉंट है इधर से अगर आपको मैं पैन करके दिखाऊं तो इस तरफ से यह हावडा स्टेशन में दो प्लेटफॉर्म यानि पंद्रा और सोलर नमर के ठीक बीचो बीच इसका निर्मान हो रहा है और एफ कॉन नाम की कंपनी इसको बना रहे हैं देखे फ्लोरिंग होना सुरू हो गया है यह आपको बताएं तो यह फ्लोरिंग देखे हो रहा है तर में जमीन से हम नीचे उत्रहें पहला फ्लोर है जहां पहुंचे है और यहां के बाद क्या है वो नीचे पर आपको दिखेगा एक करके यह प्लेटफॉर्म है अच्छा यहीं ट्रेन मिल जाएगा लोगों के यहां से इधर के तरफ हाड़ा मैदान होगा ठीक है और वहां से रिजन जाएगा महाकरान श्याल्डा जहां जाना है अच्छा महाकरान